बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, मैं हूं Dr Sripati Tripathi. ज्योतिष शास्त्र में कुछ योगों को राजयोग कहा गया है। यह विशेष शुभ योग होता है और जिनकी कुंडली में यह योग पाया जाता है उनका जीवन राजा के समान होता है। कुछ राजयोग तो वास्तव में ऐसे होते हैं जो व्यक्ति को राजगद्दी पर बैठा देते हैं। इसीलिए अक्सर लोग यह जानना चाहते हैं कि क्या उनकी कुंडली में भी राजयोग है। कुंडली में बनने वाले कुछ बेहतरीन राजयोगों के बारे में जानिए जिनका जिक्र ऋषि भृगु ने भृगु संहिता में किया है। सिंहासन योग के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। क्या है सिंहासन योग? महर्षि भृगु ने कहा है कि जिन लोगों की कुंडली में सभी ग्रह दूसरे, तीसरे, छठे, आठवें और बारहवें घर में होते हैं वह महान राजयोग लेकर पैदा हुए होते हैं। इसे सिंहासन योग कहते हैं। इस योग को लेकर पैदा हुआ व्यक्ति राजगद्दी पर विराजमान होता है और राजा बनता है। आज के संदर्भ में बात करें तो ऐसे व्यक्ति कोई मंत्री या सरकारी क्षेत्र में उच्च पद पर विराजमान हो सकते हैं। दूसरा योग है ध्वज योग। जिस व्यक्ति की जन्म कुंडली में आठवें घर में अशुभ ग्रह शनि, सूर्य, राहु मौजूद हो और शुभ ग्रह जैसे गुरु, चंद्रमा, शुक्र लग्न यानी पहले घर में मौजूद हो, वह बड़ों बड़े की किस्मत वाले होते हैं, वह बहुत बड़े किस्मत वाले होते हैं। ऐसे लोग ध्वज नामक राजयोग लेकर पैदा होते हैं। ऐसे लोग समाज में आदरणीय होते हैं और बड़े राजनेता हो सकते हैं। तीसरा है चाप योग। जिनकी कुंडली में गुरु अपनी राशि मीन या धनु में हो, शुक्र तुला राशि में हो या मंगल अपनी उच्च राशि मेष में स्थित होते हैं तो वह धन संपत्ति के मामले में बड़े ही सौभाग्यशाली होते हैं। भृगु संहिता के अनुसार ग्रहों की इस स्थिति से चाप नामक शुभ योग बनता है जिससे व्यक्ति राजा के समान प्रभावशाली होता है। तब चंद, तब चंद्रमा बनाता है राजयोग। आपको बता दें कि कुंडली में चंद्रमा ग्यारहवें घर में और गुरु तीसरे घर में होने पर राजयोग बनता है। इस योग को लेकर पैदा हुआ व्यक्ति राजा के समान होता है। यह अपने आप में प्रसिद्धि प्राप्त करता है और धन संपन्न होता है। इस तरह कुंडली के पांचवें घर में बुध और दसवें घर में चंद्रमा होने पर राजयोग का फल प्राप्त होता है। उच्च का गुरु दिलाता है सुख। कुंडली में गुरु कर्क लग्न में बैठा हो यानी उच्च का गुरु पहले घर में बैठा हो तो बाकी ग्रह अनुकूल नहीं होने पर भी व्यक्ति बहुत धनी होता है।
लिखा है कि किम कुर्वन्तु ग्रहे सर्वा यस्य केंद्रे बृहस्पति, जिसके केंद्र में उच्च के बृहस्पति हो तो और ग्रह क्या करेंगे। व्यक्ति बहुत ही ज्ञानी, साहसी, धनी और आदरणीय हो जाता है। ऐसे व्यक्ति समाज में आदर पाता है और राजा के समान सुख पाता है। बुध चंद्र के संयोगों से भी बनता है राजयोग। जिनके कुंडली में बुध और चंद्रमा दोनों एक साथ वृष राशि में या कन्या राशि में स्थित होते हैं, वह अपनी वाणी और चतुराई से जीवन में अपार सफलता प्राप्त करते हैं। भृगु संहिता के अनुसार यह चंद्रमा और बुध की यह इस स्थिति के कारण राजयोग बनता है। ऐसे लोग राजनीति में भी काफी सफल होते हैं। अभी तक आपने यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। तब तक के लिए नमस्कार।